Hey everyone, welcome to Tandoor Kitchen. Channel को सब्सक्राइब करना मत भूलना और बेल आइकन दबाना तो बिल्कुल ही मत भूलना, क्योंकि जब भी हम लोग पोस्ट करेंगे आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। तो आज हम लोग बनाएंगे Independence day के शुभ अवसर पर काजू बर्फ़ी या kaju katli. तो इसको बनाने में बहुत टाइम नहीं लगता है, बिल्कुल टाइम नहीं लगता है, बस थोड़ी सी मेहनत लगती है। तो इसके लिए हमें चाहिए काजू ऑब्वियसली। अब उसको हम लोग ग्राइंड करेंगे। मैंने यहाँ पे लिया है काजू अराउंड 500 ग्राम। इसको बिल्कुल फाइन ग्राइंड कर लेंगे। रेसिपी को और भी इजी करने के लिए हम लोग यहाँ पे एक शुगर सिरप बनाएंगे। सिरप नहीं बोल सकते क्योंकि जस्ट डिज़ोल्व होने तक शुगर और पानी को हीट के ऊपर रख के थोड़ा सा चला के उसको थोड़ा सा थिन कंसिस्टेंसी जैसा बना लेंगे। थिक भी नहीं होगा, बिल्कुल पानी जैसा भी नहीं होगा। जब तक शुगर पूरी तरह से दिखता नहीं है तब तक हम लोग उसको हीट के ऊपर रख के चलाएंगे। शुगर डिज़ोल्व हो चुका है, तो अब हम लोग नेक्स्ट स्टेप की तरह चलते हैं। अब हम लोग एक कढ़ाई या पैन लेके शुगर सिरप को ट्रांसफ़र कर देंगे और हीट को ऑन कर देंगे। अब जो ग्राइंड किया हुआ काजू का पाउडर था ना, उसको इसमें ट्रांसफ़र कर देंगे। हीट को बिल्कुल लो पे रखेंगे वरना ये जल जाएगा। धीरे धीरे इसको मिक्स करेंगे और मिक्स करने के बाद ये कुछ ऐसा दिखेगा और हमारा मिक्सचर कुछ ऐसा थिक होने लगेगा। सॉरी गाइस, मेरे को गैस पे चढ़ाना पड़ा क्योंकि लाइट चली गई थी। ये देखिए कैसा थिक हो गया है ना ये। अभी हम इसमें थोड़ा सा घी डालेंगे फ्रेगरेंस के लिए, खुशबू के लिए। इसको कंटिन्यूअस चलाते जाएंगे वरना ये नीचे चिपक जाएगा हीट की वजह से। मैंने कहा था ना टाइम नहीं लगता, इजी है पर थोड़ी मेहनत लगती है। हर चीज़ में मेहनत है दोस्तों। आपको पता चल जाएगा कब रेडी हो रहा है जब ये नीचे चिपकेगा नहीं या फिर एजेस पे बिल्कुल नहीं चिपकेगा, ऐसा एक साथ आ जाएगा। काजू बर्फ़ी हमारा रेडी है। अब इसको शेप देना है। गरम रहते रहते इसको शेप देना है वरना ये हार्ड हो जाएगा। मैंने यहाँ पे बटर पेपर यूज़ किया है, आप चाहे तो पार्चमेंट पेपर भी यूज़ कर सकते हैं या फिर एक प्लेट पे घी लगा के भी यूज़ कर सकते हैं, नो प्रॉब्लम। बर्फ़ी को शेप देते वक्त छोटा सा एक एक्सीडेंट भी हो गया है।
এ বাবা!
दुकान जैसा दिखने के लिए मैं लाई हूँ यहाँ पे सिल्वर कोटिंग, जो कि मुझसे नहीं लगी, वो कोटिंग नहीं हो रही थी मुझसे। तो मैंने लिया मम्मी का हेल्प, बट वो भी नहीं हुआ। तो मैंने फिर लिया डैड का हेल्प। देखते हैं उनसे होता है कि नहीं।
फाइनली हो गई, लग गया सिल्वर कोटिंग। अब हम इसको डायमंड शेप में कट करके सर्व करेंगे।
तेरे लिए सौ दर्द सही।
घर पे बनाओ और मुझे बताओ कैसा बना है कमेंट सेक्शन में, और वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।